शहार के युवा कलाकार हरिश कुमार फुलवारी ने 114 कोडियों पर भारत के महापुरुशों, विद्वानों, विचारकों, नेताओं के व्यक्तिगत चित्र बनाकर इंडिया बुक आफ रिकोर्ड में अपना नाम दर्ज कराया है इंडिया बुक में नाम दर्ज होने के बाद फुलवारी ने इनीज बुक आफ रिकोर्ड के लिए नाम पेश किया है इन महापुर्शों से अनेक व्यक्ति प्रभावित होते हैं और उनको अपना आदर्श मानते हुए उनके मार्ग दर्शन पर चलते हैं फुलवारी के नुसार पडिवार में प्रतम गुरू माता होती है और उन्होंने अपने मा विम्ला देवी फुलवारी को अपना गुरू मानते हुए उनका चित्र पोडियो पर बनाया इसके बाद उन्होंने डॉक्टर भीमराव अंबेटकर, महत्मा गांदी, जोतिबा फुले, सावितरी वाई फुले, दामुदर दास राठी, गोपास सिंग खरवा, कर्नल दिक्षन, एपीजे अब्दुलकलाम, चंदर शेखर आजात, जमाहरलाल नहरू, मदर टैरेसा, अट जमनलाल बजार, विजे सिंग पथिग, डॉक्टर मनमोहन सिंग, हरिभाव उपाध्याय, मोहनलाल सुखाडिया, ठाकुर कुशाल सिंध था, अशोग गहलो सहीट, 114 कोडियों पर व्यक्ति चित्र बनाए हैं कोडियों पर चित्र बनाने की कला की बारे में फुलवारी ने बताया की, कोडिया पवित्र होने के साथ साथ प्राचिन विश्यु में व्यापान में लेंदेन के रूप में काम मिली जाती थी कोडिया धार में एक सांस्कृतिक सामाजिक चिकित सातंत्र रित्ती रिवाच में टोटके आदी शेत्रों में विशेश उप्योगी है यह पवित्र होने के कारण इन पर पैंटिंग्स बनाने की प्रेर ना मिली उन्होंने बताया कि उक्तिकारे में उन्हें अपने बड़े भाई घंशाम पुलवारी पिता मदनलाल पुलवारी तथा पंकच पुलवारी का समय समय पर माग दर्शन भी प्राप्त हुआ है इन इसे प्रेरित होकर इंडिया बुक आफ रिकोर्ड कीर्तिमान हासिल करने की प्रेरणा मिली है बाचेत के दुरान हरिश उलवारी ने बताया कि अब उनका लक्षे किनिस बुक आफ वर रिकोर्ड में नाम दर्ज करवाना है मैं नाम हरिश कुमार पुलवारी है मैंने कोडियों पर करीबान 114 वेक्ति चित्रोंगर बनाया जिनमें सर पर्थम अपनी माता विवादेवे पुलवारी का वेक्ति चित्र बनाया और इसी को देखते हुए फिर मैंने भारत के जितने भी महापुरुष हैं विद्वान है विचारक हैं नेताओं के इन सबके वेक्ति चित्रोंगर बनाया है इसलिए बनाया क्योंके हर विक्ति इनको अपना आदर्श मानता है और इनको आदर्श पर चलता है तो इसी से पेड़ना पाकर मैंने कोडियों पर इनके विक्ति चित्रोंगर बनाया जिनमें डाक्टर भ में इन कोडियों पर इससी को परियास करते हैं मैंने अपना नाम बगये पेश किया कि